हाई फ्रेंड्स हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज एक नया टॉपिक लिए के हम आपके साथ जुड़ेंगे जब जब वोल्कैनों फटता है जब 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 जो अलमों के फटता है तो एक लावा रस उससे बाहर निकलता है जिसको लिक्विड फॉर्म में होता है और वो समय तय करता है कि और लावा ठंडा होने के बाद उससे बनेगा क्या उससे किस तरह का स्टोन जनम लेगा और इसी तरह ये गरम तप्त लावा जब ठंडा होने लगता है तो अलग-अलग तरीके के स्टोन यहाँ पर जनम लेते हैं इसमें कुछ जेम स्टोन भी होते कुछ इगनियस वोल्कैनिक रॉक भी होते हैं तो आज हम बात करने वाले एक ऐसे ही नए स्टोन की एक बहुत ही अच्छे और बड़िया जेम्स्टोन के बारे में हम आज इस वीडियो के माद्यम से जानकारी लेने वाले हैं यह लावा जब दीरे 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 ठंडा होता है तो उस उसके अंदर उसकी जो प्रोसेस है वो तय करती है कि किस तरह का स्टोन यह बनेगा और यह लावा ठंडा होने की प्रोसेस होती है बहुत ही दीरे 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 होते रहती है एक दम से लावा ठंडा नहीं होता तो उसके अंदर उस समय जिस जिस एलेमेंट का जिस मिनर का combination होगा उस तरह का gemstone वहाँ पर जनब लेता है आज हम बात करने वाले हैं obsidian rock के बारे में obsidian rock एक बहुती hard rock होता है जिसका hardness 5 से लेके 8 moh scale होता है और यह जब लावा rapidly कोल होता है तो भी जनब लेता है इसके बहुत different different color होते है जैसे blue हो गया red हो गया orange हो गया black हो गया और कुछ कुछ जगब पे तो यह green और white color में भी available है अभी यह जो stone होता है इसको हम as a weapon पुराने जमाने में इसको आज हम as a weapon यूज करते थे जैसे की तीर बनाते थे इससे कुलाडी बनाते थे और यह इतिने शार होते थे इसके blade की हम इससे बाल के दो बाल को दो भागों में divide भी कर सकते थे ऐसे मानते और यह बहुती hard हो होने के साथ साथ ही एक natural glass है यह glass होने के कारण इसका जेमस्टोन एज जेमस्टोन और एज पॉट के तोर पे भी इस्तमाल किया जाता था इसको शेप करके अभी जो आप देख रहे हो एक brown obsidian rock है जो की बहुत ही अच्छा है और इसे हमने एक abandoned mine से foreign में collect किया था और यह आप देख सकते हो इससे यह obsidian से अलग-अलग तरीके weapons जैसे की तलवार और अलग-अलग weapon बनाए गए है अब यह हम धीर-धीर आपको दिखाएंगे कि अलग-अलग टाइफ के obsidian rock कैसे होते है इसके hardness हमने बताई है आपको पांसे लेकर 8 MO scale पे होती है और एक hard होने के कारण इसको इसको तो medical field है उसके अंदर और ऐसे बहुत सारी impurity मिलके इसका color तै करते है आप देख सकते हो अलग-अलग color के obsidian आपको यह आप दिखा रहे हैं यह बहुती बढ़िया-बढ़िया collection हम आपके ले करके लाएं यह पूरे यह transparent नहीं है इसमें transparent भी होते है जिसकी value बहुत जादा होती है आप देख सकते हो कि हमारे पास कैसे अलग-अलग color के obsidian रॉग है यह foreign में collect किया गया था और इसका video भी foreign में बना हुआ है तो आप देख सकते हो इसमें एक black obsidian हमें नजर आ रहा है इसके साती सात में एक green obsidian जो की सामने की तरफ है यह green obsidian भी हमें नजर आ रहा है यह बहुत ही अच्छा green obs obsidian है और इससे हम gemstone भी बना सकते इसके बाद आप देख सकते हो यह brown टाइप में अलग है यह actually brown और black color में है और इससे just आगे जाओ गया तो वहाँ पर आपको नजर आएगा blue obsidian यह बहुत ही rare होता है blue और red obsidian बहुत ही rare होते ग्रीन obsidian green obsidian तो फिर भी मिल जाएगा लेकिन blue obsidian मिलना बहुत ही मुश्किल है यह बहुत rare होता है इसके साथ इसाथ आप देख सकते हो यह rainbow obsidian टाइप में है लेकिन इसका rainbow अभी future हमें नहीं दिखाए देगा क्योंकि जो camera की जो light है studio की light हो कापी high होने के कालम अभी आप देख सकते हो इसमें अलग-अलग color है slightly different color है मतलब बहुत ही कम distance है इसके बीच में color combination के बीच में अलग-अलग टाइप के obsidian हमें आप नजर आ रहे है अभी आपको हम देरे-देरे करके एक एक दिखा रहे है यह जो देख रहे है यह बिल्कुल clear black obsidian है और यह बहुत बढ़िया है इसक इसको आप shift देखे जेम स्टोन बना सकते है इसको इसके बाद आप आगे next टोन की तरफ चाहिए यहां पर आपको दिखेगा यह है rain obsidian इसका color अलग है इसमें 7 रंग आपको नजर आएंगे यह अभी camera के light के सामने नजर निया रहे लेकिन इसके में 7 रंग निकलती इसका न important है यह है आपका blue obsidian यह बहुत ही rare blue obsidian है और इसका color आप देख सकते हो कैसे बहुत ही different type में ही है मतलब हमें मिला है और यह जो तीनों आगे वाले obsidian है ना एक पत्तर में चिपके हुए थे यह आप देख सकते है इसका जो बेस है ना चिपका हुआ है ऐसा लागता जो सेमें अलग-अलग shading है और यह blue obsidian है उसके बाद next obsidian की तरफ चलते इसके अंदर जो आप देख रहे होंगे अलग-अलग shades है blue भी है और अलग-अलग तरह के shades है इसके अंदर यह भी काफी rare obsidian type है और यह बहुत ही बढ़िया obsidian की खोश हमने की थी यह actually मिलता नहीं है अगर आपक इसके अंदर लेंगे यह एक blue obsidian है यह खास करके कुछ लोगों की demand थी कि obsidian के ओपर वीडियो बनाओ तो obsidian के ओपर वीडियो हमने बनाया है यह आप देख सकते हो यह भी काफी rare obsidian है यह थोड़ा green है इसका color अभी यह जो camera की जो light होती है ना यह पता नहीं क्यों इसको ऐस साथ चिपके होए थे तूटे है हमारे से इसके टुकडे भी हमारे पास है बहुत बढ़ी obsidian rock यहाँ पर अभी आप देख रहे हो इसका color हमें नजर नहीं आ रहा है इतना मतलब हमने अलग-अलग एंगल से इसको दिखाने कोशिश किया कभी आता है कभी नहीं है क्या मेरा क अब देख सकते हो कि यह इसके shading कैसे है इसके बहुत ही बड़ी है बड़ी है शेडिंग से और बहुत ही अच्छा शेडिंग से इसके अभी यह जो है यह मेरे लिए बहुत लगी और सबसे फेवरेट स्टोन यही है मेरा यह एक green obsidian है दोस्तों पूरा के पूरा stone green obsidian अभी black नजर आ रहा है इसके extend वीडियो में इसी वीडियो में लास्ट में आपको इसके natural color दिखाएंगे इसको इसलिए खासे मेरा यह क्योंकि इसमें naturally श्री गनेज जी की statue यह गनेज जी की मूर्ती है और मैं काफी respect करता हूँ इस stone का मैंने इसको अपने घर में जो मंदिर है इस इसका collection है और हमें बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हमाँ से ऐसी discovery करके आपके सामने लाते है और आपको दिखाते है कि obsidian rock ऐसा होता है इसके क्या फाइदे होते है एक्चुली अलग-अलग obsidian के अलग-अलग फाइदे जिसमें से black obsidian के फाइदे मैं आपको बता सकता हू यह निगेटिव इनर्जी को एपसॉस कर लेता है रिमूव कर लेता है अगर आपके घर में निगेटिव इनर्जी है तो आप black obsidian को अपने घर के दरवाजे के उपर रखने से निगेटिव इनर्जी आपके घर में कभी इंट्री नहीं करेगी ऐसा वास्तुशास्त्र और फैंग शुई यह ऐसे जो स्टेडी जो कहते हैं मैं इसे कंफर्म नहीं करता बट मैं यह पड़ा हूं और मैं देखता हूं वीडियो में तो वह ऐसा क्लेम करते हैं अभी आपको ना में डिटेल में तो दिखाने माला हुई है हमारा मिस्टर डायमंड फाइंडर का एक नया लोगों हमने डेवलप किया हुआ है जो इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको दिखेगा और लोग बोलते हैं कि आप किसी के वीडियो उटा के तो नहीं डालते हैं यह आपका डाउट दूर करने के लिए हमने इसको इस तरह से डिजाइन किया हुआ है अभी आप लाना बहुत जरूरी था क्योंकि अलग अलग टाइफ के उपसिडियन कैसे दिखते इसके बारे में लोगों जानकारी होना जरूरी है क्योंकि अभी यह देख सकते हो इसका ग्रीन कलर अभी यहां पर नजर आ रहा है हमने इस पर अलग से नैच्रिल लाइट डाली हुई है वाइट कलर की जो हमारे पास है टेबल लाइब उसकी लाइट में देखो कितना ग्रीन है और यह मेरा बहुत ही फैवरेट मैं इसको हमेशा नमन करता हूँ क्योंकि यह गनेजी की मूर्ती है और मेरे लिए बहुत लखी है और इसको जब रिकवर कर रहे थे तो मेरा हाथ भ देखो एकदम शार्प जो कलमे वाली उंगली है ना वहाँ पे वहाँ पे देखो शार्प एज है उससे मेरा हाथ भी एक बर कट गया था यह देखो कितना ग्रीन ऑपसीडियन है उसके ना प्रिस करके और नमेंट माना सकते हो लेकिन नहीं मैं यह मेरा बहुत ही मतलब मैं इसको प्रे करता हो डेलीट के यह गनेज जी की जो स्टैच्वे प्रतिमा है मुझे कापी इंस्पायर करती है और इसको मैं अपनी मंदीर में रखता हूँ आप देख सकते हो किस तरह से इसे महुत सारे लोगों ने मांगा मुझे लेकिन मैंने दिया में यह देख सकते हो आ शर्डिंग इसके अंदर है अभी देखना है इसमें ग्रीन भी शेर्ड है कही कही एक ग्रीन है फिर इस तरह देखो ब्ल्यू है और इसमें आपको कॉन हैडल फ्रैक्चर जो इसका फ्रैक्चर का टाइप है वो भी दिखाई दे रहा होगा जैसे मेरे अंगूटा है उसके में देखना उसके बाद आप आम चलते हैं यहां पर दूसरा हम एक स्टोन लेते हैं इसको देखे यह ब्लाइक उपसेडियन मैंने बताया था आपको आई वास्ताव में ब्लाइक उपसेडियन है इसमें कोई वेरेशन ने बिल्कुल प्यूर ब्लाइक उपसेडियन है और यह काफी valuable होता है बहुत सारे लोग इसको wear करते हैं, मतलब पहनते हैं as a jamstone इसको बहुत सारे लोग पहनते हैं, अभी यह देखो यह भी एक अच्छा बहुत ही बढ़िया है और इसका भी natural color देख लो, यह थोड़ा green type में अगर देखा जाए तो इसको आप देखोंगे न, real में यह बहुत ही बढ़िया है यह देखो यह green, green obsidian अभी यहापे color clear नज़र आ रहा है आपको यह green obsidian है दोस्तो और यह देखो कैसे इसका color shine कर रहा है यह green, बिल्कुल green obsidian है इस तरह से हमने बहुत सारे pieces और अलग-अलग varieties है इसकी हमारे collection में है और हम इसको कभी sell नहीं करते हाला कि Mumbai के एक business man ने हमें बोला ता कि आपके बास अगर blue obsidian है तो आप देख सकते हो अभी यह देखो यह blue obsidian है और यह stone है यह हमने उनको sell किया है तो तो यह जाने से पहले हमने इसको वीडियो बनाया था और यह बहुती बढ़िया quality का blue obsidian है हमने उनको sell किया है उनको इसका gemstone बनाना था मतलब as a gem use करना था तो उन्होंने आमारे से purchase किया यह देख सकते हो black obsidian नहीं है और मैं काफी खुश होता हूँ कि जब लोग हमें बोलते हैं और हम उनको लाके देते हैं तो उनके चेहरे के जब एकस्परेशन देखे हैं वह बिजनेस्मेन थे उन्होंने हमें बहुती मतलब काफी उनके चेहरे में दिखा कि उनके खुश थे और उननने हमें थैंक्स बोला यह देख सकते हैं एक brown obsidian है तो दन्यवाल thank you